नमस्कार आप देख रहे हैं दिली तक में हूँ आपके साथ अनुराथा तरब दिली में 24 मही तक के लिए लॉकडाउन को एक्स्टेंड किया जा चुका है ये बात आप जामते हैं कि सरकार दे 24 मही तक के लिए लॉकडाउन बढ़ाया है लेकिन इस स्वीच कोर्णा की नए मामले दिली में काफी कम हुए है ये मामले घटते हुए अब एक दिन में 4000 की नीचे दर्ज किये गए ऐसे में अब सरकार की तरफ नजर टिकाए हुए लोग देख रहे हैं कि दिली में लॉकडाउन कब खुल सकता है सरकार इस बारे में कब पैसला लेगी तो इसी कड़ी में स्वास्त्यमंत्री सतेंद्रजेन से पूछा गया कि दिली में लॉकडाउन खुलने को लेकर सरकार का टार्गेट किया है स्वास्ता मन्षवी सतेन रजैन ने कहा जिस तरह से मामलों में काफी कमी आई है और positivity दर अद 6 के करीब पहुझी है ऐसे में उमीद की जा रही है जब 이 positivity दर 2 के करीब पहुझेगी तब सरकार इस बारे में सोच सकती है हलाकि उन्होंने कहा कि फिलहार उनका टार्गेट है कि दिल्ली में जीरो केसिज हो और जीरो ही पॉस्टिविटी दर्ग हो ज्यादा माना जाता है अभी हम 6 परसंट के आसपास हैं टार्गेट हमारा यह होना अच्छी कि दो परसंट तर दिल्ली पहुंग है तो स्वास्तुमंत्री सतेंद्र जैंड का बयान आपने सुना अभी फिलाल सरकार पॉस्टिविटी दर के घटने का इंगजार कर रही है कोर्णा मारी की बात की जाए तो दिल्ली में दूसरी लहने आतंक बचाया था लेकिन उसके बाद अपछले कई दिनों से मामलों में भारी गिरावट देखी गई है अगर 19 मई की बात की जाए तो आपको बदा दे कि 19 मई को दिल्ली में 3846 नए मामले सामने आये वही 235 पॉस्टिविटी दर हो चुकी है ऐसे में तमाम आक्रे इशारा करते हैं कि दिली में कोर्णा वारस महामारी की जो तस्वीर है वो अब नीचे की तरफ जा रही है यानि कि वो अब धुली पड़ रही है और अब दिली में ये आक्रे जो है एक बहतर तस्वीर पेश करते अलर्ट जारी किया जा चुका है किसी भी तरह से हालातों को लाइठी नहीं लिया जा सकता सरकार की तरफ से 24 मैं तक के लिए लौभणाउं को एक्षेंग कीया ही जा चुका है लेकिन मामलों में जिस तरह से कमी आए है उसके बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं कि आने वाले वक्त में सरकार लॉकडाउन खोलने को लेकर एक बड़ा फैस्टा ले सकती है स्वासमंत्री सतेंड रुजैन तो भी कहना था कि पॉस्टिविटी दर अगर दो के करीब पहुंचती है तो सरकार इस बारे में सोच सकती है हलाकि उन्हें साथ तोर पर खुल कर कोई भी बात नहीं कही लेकिन इशारा जरूर किया कि पॉस्टिविटी दर अगर दो के करीब पहुंचेगी तो फिर सरकार इस बारे में सोच सकती है हलाकि वो यह कह रहे हैं कि उनका टार्गेट अभी फिलाल जीरो है दिल्ली में 0 केसिज हो और 0 की पॉस्टिविटी दर पहुंचे लेकिन अगर बात की जाए मौझुदा हालात की तो मौझुदा हालात में अब दिल्ली में अस्पतालों में कोर्णा वाइरस की मरीजों की स new बात करें तो उनके एड्मिशन कम हो रहे हैं और डिस्चार्ज केसिज अब ज्यादा हो रहे हैं रिकवरी रेट में भी काफे सुधार हुआ है ऐसे में उमीद यही की जा रही है कि दिल्ली में जल से जल कोर्णा को मात मिले और दिल्ली कोर्णा मुक्त हो जाए